स्वागत है आप सभी का saral gyaan में। आज हम करने वाले हैं SSC chsl के question paper का सॉल्यूशन, जो कि तीन सात दो हज़ार उन्नीस को evening shift में हुआ था। इसमें हम रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे। अगर इससे पहले आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने इन्हीं पच्चीस क्वेश्चनों का मॉक टेस्ट बना के डाला हुआ है अपने यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में, तो पहले जाके उसे देखिए। अगर उसमें से किसी भी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आती है तो उस क्वेश्चनों का, सभी के सभी क्वेश्चनों का आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बारी है क्वेश्चन नंबर एक की। इसमें कहा गया है कि all breads are cake, statement दिए गए इसमें दो, कंक्लूजन दिए गए हैं तीन। हमें बताना है कि कौन कौन सा कंक्लूजन स्टेटमेंट के हिसाब से फॉलो करता है या नहीं करता। तो चलिए करते हैं शुरू। पहले कंक्लूजन में कहा गया है ऑल ब्रेड्स आर केक्स, यानी कि सी को अगर मैं केक से रिप्रेजेंट करूँ और बी को ब्रेड से, तो वेन डायग्राम इसका ऐसा बनेगा, ऑल एग्स आर केक्स, ये स्टेटमेंट नंबर टू कह, टू कहता है। तो इसका वेन डायग्राम बन के तैयार हो जाएगा ये, यानी कि सभी ब्रेड केक हैं और सभी एग केक हैं। तो कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन वन इसका सम केक्स आर ब्रेड, तो ये कंक्लूजन सही है क्योंकि कुछ केक ऐसा है जो ब्रेड है, यानी कि इस वाले की बात हो रही है। अब कंक्लूजन दो, सम ब्रेड्स आर एग्स, ये हम नहीं पूरी तरीके से कह भी सकते हैं और नहीं भी, इसके बारे में अभी ज़्यादा जानकारी नहीं है। No breads are eggs, third conclusion कहता है नो ब्रेड्स आर एग्स, तो आइदर और हो गया इन दोनों में, यानी ये कंक्लूजन टू फॉलो होगा, आंसर नंबर टू होगा, यानी कि कंक्लूजन वन तो फॉलो करता है और कंक्लूजन सेकंड और थर्ड में से कोई एक ही फॉलो करेगा, ये राइट आंसर है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर दो की। इसमें कहा गया है कि एक ट्रांसपेरेंट शीट है, इसमें अगर इसे डॉटेड लाइन से हम फोल्ड कर दें, इस वाली डॉटेड लाइन से इस ट्रांसपेरेंट शीट को फोल्ड कर दें, तो इन चारों में से कौन सी आकृति बन के निकलेगी? तो वो आकृति होगी सी ऑप्शन। जब ये फोल्ड होके यहाँ पहुँचेगा तो ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। अब है बारी क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर तीन में कहा गया है यहाँ पे जो पैटर्न फॉलो हो रहा है वो है plus two plus one minus two का। इस सीरीज़ को अगर हम कम, कंप्लीट करना है तो यही पैटर्न फॉलो करना होगा, यानी कि पहले प्लस टू फिर प्लस वन और फिर माइनस टू का। डी में प्लस टू, एफ, एफ में प्लस टू, एच, एच में प्लस टू, जे, जे में प्लस टू, तो यहाँ पे आएगा एल। उसके बाद ओ में प्लस वन, पी, पी में प्लस वन, क्यू, क्यू में प्लस वन, आर, आर में प्लस वन, एस। फिर माइनस टू होगा तो पी में माइनस टू, एक मिनट, जब पी में माइनस टू होगा तो एन एन में माइनस टू होगा, एल एल में माइनस टू होगा, जे जे में माइनस टू होगा, एच। तो ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर इसका होगा। अब है बारी क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में हमसे कहा गया है कि कौन से दो साइन इस समीकरण में चेंज करें कि आंसर चौदह आ जाए। तो ऑप्शन नंबर एक यानी कि भाग और प्लस को आपस में चेंज करना है, तब जाके आंसर इसका समीकरण का चौदह आएगा। यानी कि जब ये समीकरण जो बन जाएगी वो होगी बीस भाग पाँच गुणा तीन प्लस तीन माइनस एक। अब इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर चौदह आ जाएगा। इसे अगर मैं सॉल्व करूँगा तो ये पाँच की भाग होगी बीस से, तो पाँच चौक बीस, चार चार की जब गुणा होगी तीन से तो चार तिया बारह, बारह में तीन जुड़ेगा तो पंद्रह, पंद्रह में एक माइनस होगा तो चौदह आ जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। यहाँ पे हमें क्वेश्चन नंबर पाँच में सीरीज दी गई है फिगर्स की और बताना है कि यहाँ पे कौन सा फिगर आएगा इन चारों ऑप्शंस में से। तो चलिए इसे करते हैं सॉल्व। यहाँ पे एक हमें ट्रायंगल दिया गया, ट्रायंगल के बाद इसकी एक भुजा बढ़ा के चतुर्भुज बना दिया, फिर इसकी एक भुजा बढ़ा के यहाँ पंचभुज बन गया। अब की बार जो आएगा वो एक षष्ठभुज होगा। तो ऑप्शन नंबर चार, यहाँ पे ये ट्रायंगल, ये चतुर्भुज, ये पंचभुज, ये षष्ठभुज। अब ये पंचभुज काला इसलिए हुआ क्योंकि पहले ट्रायंगल काला था, उसके बाद चतुर्भुज, अब की बारी काला होने की बारी पंचभुज की थी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब है बारी क्वेश्चन नंबर छः की, ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें सॉल्व करना है। तो P plus R, इसका मतलब होगा P is the brother of R, यानी कि P भाई है आर का। अब आर भाग टी, आर भाग टी का मतलब R is the sister of T, R sister है टी की। अब T minus K, T minus K का मतलब है T is the husband of K, यानी कि टी हस्बैंड है के का, के उसकी वाइफ है। अब के गुणा क्यू, के गुणा ओ, के गुणा ओ का मतलब है K is the mother of O, K माँ है ओ की। और ओ गुणा सी का मतलब है O is the mother of C, O माँ है सी की। अब पूछा गया है कि पी का ओ से क्या रिलेशन है, how is P related to O. तो ऑप्शन नंबर चार पेरेंटल अंकल, वो उसके पिता के तरफ से अंकल हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार इसका हो गया।
अब है बारी क्वेश्चन नंबर सात की। क्वेश्चन नंबर सात को करने से पहले मैं आपको बता दूँ, जब भी कोई एक ट्रायंगल है और उसमें एक ऐसी लाइन खींचेगी तो इस आकृति में तीन ट्रायंगल होंगे। तीन ट्रायंगल कैसे? एक ये वाला, दूसरा ये वाला और तीसरा ये वाला। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। इसके बाद जब ये तीन ट्रायंगल है इस आकृति में और इसी आकृति में, एक मिनट, इस आकृति में तीन ट्रायंगल हैं और एक लाइन मैंने ऐसे पैरेलल खींच दी आधार के, तो अब इसमें तीन के दो गुने यानी कि छः होंगे और एक और अगर मैंने लाइन खींच दी तो तीन का तीन गुना हो जाएगा यानी कि नौ। तो यानी कि इसमें होंगे नौ ट्रायंगल, तो हम कह सकते हैं इसमें भी नौ ट्रायंगल होंगे, इसमें भी नौ ट्रायंगल होंगे और इसमें भी नौ ट्रायंगल होंगे। तो नौ तिया सत्ताईस ट्रायंगल तो इसमें हमने ऐसे ही पूरे गिन दिए। अब बारी है अगले ट्रायंगल गिनने की, तो सत्ताईस में एक ट्रायंगल ये जुड़ेगा प्लस वन और एक ट्रायंगल ये जुड़ेगा प्लस वन, तो टोटल हो गया उनतीस, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक। अब है बारी क्वेश्चन नंबर आठ की। क्वेश्चन नंबर आठ में हमें कहा गया है कि there are fourteen team play in a tournament, यानी कि एक टूर्नामेंट में चौदह टीमें भाग ले रही है। If every team play one match with every other team, how many match will be played in the tournament, यानी कि अगर सभी टीमें एक न एक मै, एक मैच खेलती हैं दूसरी टीम से, हर किसी टीम से, तो कुल कितने मैच होंगे, यानी कि जो पहली टीम होगी अगर वो बाकी की तेरह टीम से खेलेगी तो तेरह मैच तो वहीं पे हो गए, उसके बाद वो टीम बाहर हो गई क्योंकि सबसे मैच खेल चुकी। अब जो दूसरी टीम है वो बची हुई, यानी कि बची हुई तेरह टीम है, उसमें से एक टीम बाकी सबसे मैच खेलेगी तो वो बारह मैच खेलेगी, टोटल तेरह और बारह पच्चीस मैच ये हो गए। इसी प्रकार से चलता रहेगा, अगली बार ग्यारह मैच होंगे, उसके बाद दस मैच होंगे, ऐसे ही चलते चलते फिर एक मैच होगा लास्ट की दो बची हुई टीमों से। तो इन सबको तेरह से लेके उल्टी गिनती करते हुए सबको एक तक जोड़ते चले जाएं तो टोटल इक्यानवे मैच होंगे। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर नौ की, इसे हमें मीनिंगफुल ऑर्डर में लगाना है तो वो ऑर्डर है ऑप्शन नंबर दो, यानी कि पहले घटना चार घटेगी, फाइनलाइजिंग the participating team, उसके बाद घटना नंबर तीन यानी कि ऑर्गेनाइज the world cup, उसके बाद घटना एक घटेगी वर्ल्ड कप सेमीफाइनल मैच, उसके बाद घटना नंबर दो वर्ल्ड कप फाइनल मैच, उसके बाद घटना नंबर पाँच सबसे लास्ट में घटेगी, winner of the world cup. यानी कि पहले हम टीम फाइनल करेंगे, वर्ल्ड कप में कौन खेलेगी, फिर ऑर्गेनाइज करेंगे वर्ल्ड कप, उसके बाद सेमीफाइनल होगा, फिर फाइनल होगा और उसके बाद वर्ल्ड कप कोई ना कोई एक टीम जीत लेगी। तो ये है मीनिंगफुल ऑर्डर, ऑप्शन नंबर दो राइट होगा। अब है बारी क्वेश्चन नंबर दस की। यहाँ पे कहा गया है अगर इस आकृति के ये जो लिखा हुआ है इसके राइट साइड में यहाँ पे मिरर लगा दिया जाए तो कौन सी मिरर इमेज बन के निकलेगी, तो वो निकलेगी ऑप्शन नंबर एक। अब है बारी क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में हमसे कहा गया है कि select the option which given figure is embedded, यानी कि ये जो फिगर दी गई है ये इन चारों ऑप्शन में से किसमें निहित है, तो वो है सारे ही ऑप्शन इसके गलत हैं, किसी में भी ये फिगर सही से नहीं बैठेगी। अगर आप ध्यान से देखें तो ये ऑप्शन दो सेम भी हैं, तो ये एसएससी की गलती थी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह पे। क्वेश्चन नंबर बारह में कहा गया है कि यदि इसे कोड किया जाता है इस नंबर से और इसे कोड कैसे किया जाएगा, तो कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे सिर्फ हमें प्लेस वैल्यू लिखनी है और ये कोड हो जाएँगे, यानी कि जैसे M A G E N T A, M की प्लेस वैल्यू तेरह, ए की प्लेस वैल्यू वन, जी की सेवन, ई की पाँच, एन की चौदह, इसकी टी की बीस और ए की वन। तो सेम ये तेरह, सत्रह, इक्यावन, बयालीस, जीरो एक, ये सब आ जाएगा। तो ऐसे ही हम इसकी प्लेस वैल्यू लिखेंगे तो हमें जो मिलेगा ऑप्शन नंबर तीन मिलेगा, यानी कि बाईस, इक्यानवे, तिरानवे, पंद्रह, इक्कीस, उन्नीस। अब है बारी क्वेश्चन नंबर तेरह की। क्वेश्चन नंबर तेरह में हो रहा है plus one, plus two, plus three. कहने का मतलब है कि odd one out, pick the odd one out, इसमें से जो भी विषम शब्द है वो हमें उछाटना था। तो अगर हम ऑप्शन नंबर तीन को छोड़ दें तो बाकी सभी में प्लस वन, प्लस टू और प्लस थ्री ये हो रहा है, यानी कि बी में प्लस वन करा तो सी, सी में प्लस वन करा, प्लस टू करा तो ई, ई में प्लस थ्री करा तो एच। ऐसा ही दो में होगा, ऐसा ही चार में होगा, तीन में नहीं होगा तो तीन इसमें ऑड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर चौदह की। क्वेश्चन नंबर चौदह में यहाँ पे हमसे कहा है the total age of the mother and his son is sixty year, यानी कि सन और मदर इन दोनों की एज का योग जो हो गया वो सिक्सटी ईयर है।
फिर कहा गया the difference between mother age is thirty year, find out the difference between their ages is thirty year, यानी कि उनकी अगर एज का अंतर सन और मदर, मदर की वैसे ज़्यादा होगी, इसलिए इसे मैं लिख दूँ मदर प्लस सन की एज जो है टोटल वो सिक्सटी है और मदर माइनस सन की जो एज है वो है थर्टी। अब हमें निकालनी है find out the age of the mother, यानी कि एम का मान निकालना है हमें। अब मैं इन दोनों इक्वेशन को अगर जोड़ दूं तो ये आपस में कट जाएगा, तो टू एम हो जाएगा नाइन्टी, तो एम बराबर हो जाएगा फोर्टी फाइव, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अब है बारी क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में हमसे कहा गया है कि ऐसा चारों ऑप्शन में से ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जो इसके बीच में जो पैटर्न छुपा है उसे दिखा दे। तो इसे मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर जो पंद्रह है, इसमें जो पैटर्न फॉलो हो रहा है वो है H C D E P C K F, फिर से रिपीट होने लगा ये H C D E P C K F, H C D E P C K F. तो अब है बारी क्वेश्चन नंबर सोलह की। इसमें कहा गया है कि वुमेन, सिस्टर और मदर, इनमें वेन डायग्राम हमें बनाना है। ये है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर। ये रहा वुमेन्स के लिए सर्कल, इसे मैं ठीक से बनाता हूँ। तो ये सर्कल है वुमेन्स के लिए, ये है सिस्टर के लिए और ये है मदर के लिए। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अब है बारी क्वेश्चन नंबर सत्रह की। क्वेश्चन नंबर सत्रह में कहा गया है कि एक ही डाइस की दो पोजीशन हमें दिखाई गई है इस डायग्राम में, ये और ये, और पूछा गया है कि how many does will the will be on the top of four are show in the bottom, यानी कि चार के अपोजिट में क्या होगा। चार यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो इस डाइस में जो संख्या नहीं दिख रही है वो ही इसके अपोजिट में होगी। ऑप्शन नंबर तीन, तीन यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा। इसे हम ऐसे भी कर सकते हैं कि जो भी इन दोनों डाइस में कॉमन है उसे पकड़ के चलो और फिर क्लॉकवाइज घूम के अपोजिट निकाल लो। जैसे कि यहाँ चार है तो चार से मैं क्लॉकवाइज ऐसे घूम गया, चार पाँच एक, तो चार पाँच एक, यहाँ भी चार से क्लॉकवाइज इसी दिशा में चार दो छः, तो चार दो छः, तो इसका मतलब छः के अपोजिट एक है, दो के अपोजिट पाँच है, तो बचा हुआ जो भी है वो चार के अपोजिट होगा, यानी कि तीन।
ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में कहा गया select the word pair which is the two words are related to same way as they as are the two words in the following words pair. यानी कि फ़ैन और इलेक्ट्रिसिटी में जो संबंध है वही संबंध इन चारों में से कौन से ऑप्शन में आपस में होगा, तो वो होगा अट्ठारह का एक, यानी कि व्हीकल्स का संबंध डीजल से होगा, वही जैसे इलेक्ट्रिसिटी चलाती है फ़ैन को, डीजल चलाएगा व्हीकल को। अब है बारी क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में यहाँ पे पैटर्न फॉलो हो रहा है plus three plus three plus three minus three minus three, यानी कि सी में प्लस थ्री एफ, क्यू में प्लस थ्री टी, एच में माइनस थ्री ई और एल में माइनस थ्री आई। सेम यही पैटर्न जब इसके साथ फॉलो करेंगे तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब है बारी क्वेश्चन नंबर बीस की। क्वेश्चन नंबर बीस में हमसे कहा जा रहा है कि glaucoma is related to eye, जैसे ग्लूकोमा आई से रिलेटेड है, आँखों के रोग का नाम है जिसमें काला मोतिया हिंदी में हम कहते हैं इसे, तो इसे कहते हैं ग्लूकोमा इंग्लिश में। वो आँखों की बीमारी है। अर्थराइटिस ऐसे ही किस प्रकार किससे रिलेटेड होगी चारों ऑप्शंस में से, तो हिंदी में अर्थराइटिस को कहते हैं गठिया, जो कि जोड़ों के रोग के लिए जिम्मेदार है या जोड़ों का एक रोग है। तो जॉइंट्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अब है बारी क्वेश्चन नंबर इक्कीस की। Three of the following words are alike in a certain way and one of the one and one is different. Pick odd one out, यानी कि विषम हमें छांटना है। तो यहाँ पे जो विषम है ब्रेक, बार्क, बार्क मतलब भौंकना, उसके बाद ब्लेट इसका मतलब है मिमियाना, क्रोक इसका मतलब है कर्कश। तो इसमें जो ऑड है वो है लार्वा। लार्वा जब तितली का जो अविकसित रूप है उसे हम लार्वा कहते हैं। बाकी सब ये जानवरों की आवाज़ें हैं, यानी कि कुत्ते के भौंकने को बार्क कहेंगे, कर्क कर्कश आवाज़ को कहेंगे मेंढक की, और ब्लेट यानी कि मिमियाना बकरी की आवाज़, बकरी के बच्चे की आवाज़ है मिमियाना, उसे कहते हैं ब्लेट। तो इसमें सब में और जो है वो है लार्वा।
अब है बारी क्वेश्चन नंबर बाईस की। क्वेश्चन नंबर बाईस में in a certain code language, ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, इलेक्ट्रीशियन रिटर्न एज दिस, यानी कि इलेक्ट्रीशियन इस तरीके से लिखा जाएगा किसी कोड लैंग्वेज में। तो how will example, यानी कि ये कैसे लिखेंगे हम उसी कोड लैंग्वेज में। तो यहाँ पे और कुछ नहीं, सिर्फ माइनस वन हो रहा है, यानी कि ई में माइनस वन डी, एल में, इसे मैं लिख के दिखा देता हूँ, ई में माइनस वन करोगे तो डी, एल में माइनस वन करोगे तो के, ई में माइनस वन करोगे तो डी, फिर सी में माइनस वन करोगे तो बी, टी में माइनस वन करोगे एस, आई में माइनस वन करोगे एच, ओ में माइनस वन करोगे एन, और एन में माइनस करोगे वन तो एम। तो इस तरीके से ये बन जाएगा। ऐसे ही एग्जाम्पल में जब ये माइनस वन करते करते जाएंगे हम तो ऑप्शन नंबर तीन यानी कि D W Z L O K D निकलेगा, ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर। अब है बारी क्वेश्चन नंबर तेईस की, बाईस का हो गया ऑप्शन नंबर तीन। अब है बारी तेईस की। Three of the following four numbers are alike in a certain way, how and one of different pick और pick the number that different from the rest. यहाँ पे हमें डिफरेंट नंबर छांटना है, तो एक सौ तिरासी वो डिफरेंट नंबर है, इसके अलावा जितने भी हैं सारे अभाज्य हैं, सिर्फ एक सौ तिरासी ही है जो भाज्य है। अभाज्य नंबर को प्राइम नंबर कहते हैं इंग्लिश में। अब है बारी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की। ट्वेंटी फोर में कहा गया select the number pair which in which the two numbers are related in the same way as they as are the two number of the following number pair. यानी कि ये जो दो नंबर पेयर दिए गए हैं इनमें आपस में जो रिलेशन है सेम ऐसे ही रिलेशन वाला एक और पेयर इन चारों में से हमें छांटना है। तो सात में अगर हम प्लस टू करेंगे तो हो जाएगा नौ, और इसका क्यूब करेंगे तो ये जाएगा सेवन टू नाइन। ऐसे ही अगर हम आठ में प्लस टू करेंगे और इसका हो जाएगा दस, इसका क्यूब करके हमें मिलेगा एक हज़ार। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर। अब है बारी क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, इसमें इलास्टिक को लिखा जाता है ये, तो इसे कैसे लिखेंगे, तो E L A S T I C, ये आई है, इसे अगर कोड करेंगे तो प्लस थ्री इन सब में होगा। वो कैसे, ई में प्लस थ्री करेंगे तो एच आएगा, ए में प्लस थ्री करेंगे तो डी आएगा, और एल इसमें प्लस थ्री जब होगा तो ओ आएगा। ऐसे ही एस में प्लस थ्री होगा तो वी आएगा, टी में प्लस थ्री होगा तो डब्लू, आई में प्लस थ्री होगा तो एल, और सी में प्लस थ्री होगा तो एफ। इस तरीके से D O H V F L, ये गलत हो गया, ई बन गया इसका, एफ एल डब्लू, ये सब बन जाएंगे। तो ऐसे ही स्मार्ट में जब हम लगाएंगे इसे प्लस थ्री को इसी तरीके से, तो ऑप्शन नंबर तीन निकल के आएगा, ये होगा इसका राइट आंसर। तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। अभी भी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उसका आंसर मैं आपको ज़रूर दूंगा।